सिर्फ एक जीत से डब्ल्यूटीसी में छह पायदानों की छलांग लगाई। पॉइंट्स टेबल में Team India ने तबाही मचाई। जी हां, एक जीत अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में सिर्फ एक जीत से Team India ने डब्ल्यूटीसी की पॉइंट्स टेबल को उलट पलट कर रख दिया है। बहुत बड़ा उलटफेर हुआ है। मैच से पहले Team India छठवें नंबर पर थी, टॉप फाइव में भी नहीं थी।
So what's up guys, क्या हाल है आप लोगों के? अस्सलाम वालेकुम, welcome back to new brand video. आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है वो है test championship की पॉइंट टेबल पे, जो कि इंडिया और साउथ अफ्रीका में कोई ना कोई तो लीड होने वाला था फ्रॉम the scenario. लेकिन यहाँ पर I think south Africa और इंडिया में टफ कंपटीशन हो चुका था इन the previous test, जो कि इंडिया लीड कर गया। बट यार सबसे बड़ी बात यह कि यार वो टेस्ट कम लग रहा था और टी ट्वेंटी ज़्यादा लग रहा था, क्योंकि फास्ट ग्रीनी विकेट थी और मतलब बैट्समैन जो भी आ रहा था या तो हिट लगा रहा था या तो आउट होता रहा होता रहा क्योंकि इंडिया की हिस्ट्री में मतलब कुछ अलग अलग से फॉर्मूले अप्लाई होते जा रहे हैं on the team India, on the international team of India in cricket. क्योंकि इंडिया कभी एक सौ बावन से हार जाती है ओपनिंग प्लेयर, कभी एक सौ बहत्तर से हार जाती है ओपनिंग प्लेयर, कभी दस विकेटों से किसी को हरा देती है, कभी सिफर रन पे छह विकेटें दे देती है। सो ये इंडिया है और इंडिया में होता है ऐसा कुछ ना कुछ अजूबा जो कि हमारे अक्ल से ज़्यादा हट के है, परे है, वो हम एक्सेप्ट नहीं कर सकते। Even Indian beast team can just face that kind of situation, हमें ये मतलब यकीन नहीं होता। So guys, if you are new my channel, so please like the video, subscribe and comment in the below section. Till then stay tuned with me and let's go start a video of point table of uh, test uh, championship.
सिर्फ एक जीत से डब्ल्यूटीसी में छह पायदानों की छलांग लगाई। पॉइंट्स table में Team India ने तबाही मचाई।
Okay,
जी हां, एक जीत अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टेस्ट मैच में सिर्फ एक जीत से Team India ने डब्ल्यूटीसी की पॉइंट्स टेबल को उलट पलट कर रख दिया है।
as I said,
बहुत बड़ा उलटफेर हुआ है। मैच से पहले Team India छठवें नंबर पर थी, टॉप फाइव में भी नहीं थी, लेकिन एक मैच जीतते ही Team India ने छह पायदानों की छलांग लगाई और अब Team India डब्ल्यूटीसी की पॉइंट्स टेबल में टॉप पर आई। जी हां, जीत के साथ नंबर वन एक बार फिर से बन गई है Team India.
तो साउथ अफ्रीका डाउनटाउन हो गई,
यानी कि अगर यही पॉइंट्स टेबल कन्वर्ट होता है जब आखिरी मैच होता है, नतीजों में कन्वर्ट होता है, यही पॉइंट्स टेबल सेम रहता है, तो इंडिया एक बार फिर से डब्ल्यूटीसी के फाइनल में पहुंच जाएगी और टेस्ट का वर्ल्ड कप का फाइनल जीतने का मौका बनेगा, टेस्ट का वर्ल्ड कप जीतने का मौका बनेगा।
test championship का फाइनल खेलेगी।
तो अभी पॉइंट्स टेबल क्या है वो मैं आपको दिखा देता हूं। तो नंबर वन पर Team India आ गई है, चार मैच खेले हैं, दो मैच जीते हैं, एक मैच हारी है, एक मैच ड्रॉ हुआ है। Team India के पॉइंट्स है छब्बीस और विनिंग परसेंटेज के हिसाब से नंबर वन पर है team India. Winning percentage India का है fifty four point one six.
One six
Number दो पर अफ्रीका खिसक गई है, इससे पहले वो नंबर वन पर थी, टॉप पर थी, लेकिन इंडिया से हारते ही वो नंबर दो पर खिसक गई है।
पचास
दो मैच में अफ्रीका ने एक मैच जीता है, एक मैच हारा है, उसका विनिंग परसेंटेज पचास है। नंबर तीन पर न्यूजीलैंड खिसक गई है, दो मैच में उसने भी एक मैच जीता है, एक मैच हारा है, उसका भी विनिंग परसेंटेज पचास है।
अगर पाकिस्तान ये लास्ट वाला मैच जीत गए ना तो चांसेस है कि वो टॉप थ्री में आ जाए।
नंबर चार पर ऑस्ट्रेलिया है, उसने सात मैच खेले हैं, चार जीते हैं, लेकिन दो हारी भी है और उसका भी विनिंग परसेंटेज पचास है। नंबर पांच पर बांग्लादेश है, दो में से एक मैच जीता है, एक मैच हारी है, उसका भी विनिंग परसेंटेज पचास है। नंबर छह पर पाकिस्तान है, चार मैच में दो मैच जीते हैं, दो मैच हारे हैं, पेनल्टी की वजह से उसका जो विनिंग परसेंटेज है वो है पैंतालीस पॉइंट आठ तीन। नंबर सात पर वेस्ट इंडीज है, दो मैच खेले हैं, एक मैच नहीं जीती है, एक हारी है और एक मैच ड्रॉ रहा है।
पेनल्टी, अब ये कैसे है?
नंबर आठ पर इंग्लैंड है और नंबर नौ पर श्रीलंका।
इंग्लैंड, यार इंग्लैंड हर तरफ से फजूल ही जा रहा है इस एरा में।
यानी कि अगर इंडिया और साउथ अफ्रीका इसी तरीके से टॉप टू में बरकरार रहे तो कोई बड़ी बात नहीं है कि एक बार फिर से Team India लगातार तीन बार डब्ल्यूटीसी के फाइनल में एंट्री कर ले और कोई बड़ी बात नहीं कि इस बार हम वर्ल्ड कप जीत जाएं, टेस्ट का वर्ल्ड कप जीत जाएं। देखते हैं क्या होता है। फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
सो वीडियो एंड होने के बाद मैं सिर्फ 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 इतने कहूँगा, there is a lot of chances that India can win this test championship World Cup, क्योंकि मतलब ये फीका फीका सा वर्ल्ड कप होता है, दुनिया के स्पोर्ट्स के हिस्ट्री का सबसे लंबा वर्ल्ड कप होता है ये, मतलब जो कि तकरीबन दो से तीन सालों पर मुश्तमिल होता है और इसमें बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड मैचेस होते हैं but with lot of games आते हैं। लाइक अभी जो सीरीज़ चल रही है साउथ अफ्रीका और इंडिया की और पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया की और इस तरह से कुछ और इंग्लैंड की भी किसी के साथ चल रही है। सो, इस तरह की सीरीज़ के बावजूद जो है ना अगेन इनके दरमियान में अब आने वाला है तड़का टी ट्वेंटी मैचेस का, उसके बाद हो गए लीग्स, उसके बाद होंगे फिर इंटरनेशनल वर्ल्ड कप और उसके बाद फिर खेले जाएंगे कुछ आधे टेस्ट, मतलब दरमियान में कुछ आध टेस्ट खेले जाएंगे but some test test championship में नहीं होते शुमार और कुछ होते, बट जो होते वो थ्री इयर्स के अरसे में जो आते हैं उनको किया जाता है, मतलब उनमें कुछ कुछ होता है, कुछ सीरीज बायलैटरल होती है और कुछ सीरीज test championship में आती है in test in test matches. So इसमें मतलब उतार चढ़ाव होता रहता है। पाकिस्तान अगर ये तीसरा टेस्ट जीत के तो पॉइंट टेबल में हो सकता है कि टॉप थ्री में आ जाए, हो सकता है, चांसेस है, क्योंकि पाकिस्तान के तकरीबन पंद्रह से बीस पॉइंट्स तो इंक्रीज, सॉरी पंद्रह से दस पॉइंट तो इंक्रीज हो ही सकते हैं अगर तीसरा टेस्ट जीत के। अभी कंडीशन पाकिस्तान की ठीक ठाक चल रही है, बट देखना ये होगा कि क्या पाकिस्तान ऑस्ट्रेलिया को हरा सकती है या नहीं, लगता तो नहीं, but situation is in the favour of Pakistan. चलो देखते क्या होता क्या है। आज के लिए बस इतना। If you guys are new my channel, please like the video, subscribe channel, comment in the below section. Till then stay tuned with me. Tata, bye bye.